आज हम kaksha 10 की गणित का exercise 3.6 का प्रश्न क्रमांक 1 का आठवां भाग हल करेंगे। इसमें हमें ये दो समीकरण दिए हैं, इनकी सहायता से हमें rekhik samikaran बनाना है और उसको हल करके x और y के मान ज्ञात करना है। देखिए इसमें ये दोनों चीज़ें कॉमन है, one upon three x plus y इसमें है और इसमें भी है। इसी तरह से one upon three x minus y इसमें भी है और इसमें भी है। तो हम one upon three x plus y को क्या मान सकते हैं, v माना one upon three x plus y is equal to v और one upon three x minus y is equal to u। Sorry, इसको हम u मान लेते हैं और इसको हम मान लेते हैं v। फिर ये हो जाएगा हमारा u plus v बराबर थ्री अपॉन फोर। ये हमारा बन गया इक्वेशन नंबर 1। इसी तरह से ये वाला one upon two u minus one upon two v, v ऊपर रहेगा बराबर माइनस वन अपॉन एट। यह है one upon two u minus one upon two v बराबर माइनस वन अपॉन एट। ये इक्वेशन नंबर, इसको अभी टू नहीं देंगे, इसको हम थोड़ा सा हल कर लेंगे। इसको यदि हम चाहें, ये टू दोनों में है, नीचे एलसीएम ले लिया टू का, ये हो गया u minus v equal to minus one upon eight. अब दोनों पक्षों में हम दो से भाग दे सकते हैं, दोनों पक्षों में दो से भाग देने पर इस तरफ का नीचे का टू कट जाएगा, इसलिए हम दो से भाग दे रहे हैं। तो ये हो गया u minus we बराबर minus one upon eight. Minus one upon eight को हम टू से डिवाइड करेंगे तो ये हो जाएगा वन अपॉन टू। टू से सॉरी इसको हम टू से डिवाइड करेंगे अपॉन टू, इसका मतलब टू ये है नीचे टू, तो इस ऊपर टू हो जाएगा और नीचे वन हो जाएगा। ये हो जाएगा दो चौको आठ, यहाँ आ जाएगा माइनस वन अपॉन फोर। तो यहाँ पर हम डायरेक्ट लिख देंगे माइनस वन अपॉन फोर। ये इक्वेशन नंबर टू बन गया हमारा। अब देखिए ये समीकरण नंबर एक है और ये समीकरण नंबर दो है। ये है u plus we और ये है u minus we. दोनों को हम सिंपली जोड़ देते हैं। जोड़ेंगे तो v के वेरिएबल कैंसिल हो जाएंगे, अकेला बचेगा u और हमें u का मान प्राप्त हो जाएगा। समीकरण नंबर एक व दो को जोड़ने पर तो ये हमारा समीकरण नंबर एक है u plus we बराबर तीन बटे चार और समीकरण नंबर दो है u minus we बराबर ऋण एक बटे चार। अब इन दोनों को जोड़ेंगे हम तो ये दोनों तो कैंसिल हो जाएंगे v के वेरिएबल, ये बचेगा टू you बराबर ये है हमारा तीन बटे चार ऋण एक बटे चार। इसको हम थोड़ा सा हल कर लेते हैं, एलसीएम लेंगे चार आएगा, तीन ऋण एक बराबर दो बटे चार।
और ये दो से कैंसिल हो जाएगा, दो दूनी चार, तो यहाँ हमारा आ गया एक बटे दो। यहाँ पर हम लिख लेंगे एक बटे दो। इस तरह से हमारा u का मान आ जाएगा। ये देखिए टू you बराबर एक बटे दो है, इसको हम तिर्यक गुणा कर सकते हैं नीचे एक मान के, तो ये चार यू बराबर हो जाएगा एक और u बराबर हमारा कितना हो जाएगा एक बटे चार। यहाँ पर u गुणा चार गुणा में है तो इस तरफ जाके भाग में हो जाएगा, तो u बराबर हमारा हो गया एक बटे चार। अब u का मान हम कौन से समीकरण में रख सकते हैं? मुझे समीकरण नंबर एक ज़्यादा आसान लग रहा है, u plus we बराबर तीन बटे चार, तो हम u का मान समीकरण नंबर एक में रख देंगे। U का मान समीकरण नंबर एक में रखने पर, समीकरण नंबर एक है u plus we बराबर तीन बटे चार। यहाँ पर हम u का मान रखेंगे एक बटे चार धन v बराबर तीन बटे चार, तो ये हमारा v को हम यहीं बचा लेंगे और u की जो वैल्यू इसको हम पक्षांतर कर देंगे, तो ये हो जाएगा तीन बटे चार ऋण एक बटे चार, v बराबर हमारा हो जाएगा, ये एलसीएम आ गया चार और तीन ऋण एक, तो v का मान आ जाएगा दो बटे चार, ये दो एकम दो और दो दूनी चार, तो v का मान हमारा आ गया एक बटे दो और u का मान हमारा आ गया है एक बटे चार। अब हमने u और v क्या माने थे? ये माना था हमने तीन एक्स धन y बराबर हमने क्या माना था u, और u हमारा कितना आ गया है ये तीन एक्स धन y बराबर एक बटे चार, ये हमारा बन गया समीकरण नंबर तीन। इसी तरह से तीन एक्स ऋण y, सॉरी ये है एक बटे तीन एक्स धन y बराबर और ये है u, तो इनको हम तिर्यक गुणा कर लेंगे। इसके भी ऊपर हमने एक मान ली, इसके नीचे हमने एक मान लिया है, तो जब ये तिर्यक गुणा करेंगे, इसको हम पूरा काट के अच्छे से कर देते हैं। ये है एक बटे तीन एक्स धन वाई बराबर यू, तो ये तिर्यक गुणा हो जाएगा यहाँ पर एक बटे तीन एक्स धन वाई बराबर है एक बटे चार। अब ये तिर्यक गुणा होगा चार का एक में और तीन एक्स धन वाई का एक में, तो यहाँ पर हमारा आ जाएगा तीन एक्स धन वाई बराबर चार, ये समीकरण नंबर हमारा बन गया तीन। इसी तरह से हमने v क्या माना था, एक बटे तीन एक्स ऋण वाई बराबर v, और v हमारा कितना आ गया है तीन एक्स ऋण वाई बराबर एक बटे दो। अब इनका हम तिर्यक गुणा करेंगे तो दो का एक में हो जाएगा और तीन एक्स ऋण वाई का एक में हो जाएगा। इस तरह से हमारा आ जाएगा तीन एक्स ऋण वाई बराबर दो। ये हमारा बन गया समीकरण नंबर चार। समीकरण नंबर तीन व चार को हल करेंगे तो ये देखिए यहाँ पर प्लस वाई और यहाँ पर माइनस वाई है। समीकरण नंबर तीन व चार को हम जोड़ देंगे। समीकरण तीन व चार को जोड़ने पर तो हमारा हो जाएगा तीन एक्स धन वाई बराबर चार और इसी के नीचे है तीन एक्स ऋण वाई बराबर दो। अब ये वाई के तो कैंसिल हो जाएंगे, एक प्लस का एक माइनस का है, ये हो जाएगा तीन और तीन छः एक्स बराबर चार और दो छः। तो इस तरह से हमारा x का मान आ जाएगा छः बटे छः यानी कि एक। x का मान हमारा आ गया एक। अब x का मान समीकरण नंबर तीन में रखने पर, यह है समीकरण नंबर तीन हमारा, तीन में रखने पर, तो ये हमारा हो जाएगा तीन एक्स धन वाई बराबर चार। ये x हमने रख दिया एक, तो तीन गुणा एक धन वाई बराबर चार। यहाँ पर हमारा आ जाएगा तीन धन वाई बराबर चार, वाई बराबर चार ऋण तीन, तो y बराबर आ गया एक। इस तरह से हमारा आंसर क्या आ गया, x बराबर एक और y बराबर एक। ये आपको समीकरण देखने से लग रहा होगा इसमें समीकरण चार समीकरण बन गए हैं, ये क्वेश्चन थोड़ा सा बड़ा है, पर ये क्वेश्चन आप करेंगे बहुत ही ज़्यादा आसान है। इसकी बस थोड़ी सी आपको प्रैक्टिस होनी चाहिए। इसको दो तीन बार हल करिए, अपने आप बनने लगेगा। ये प्रस्तुति Ten Fingers चैनल की ओर से थी। देखने के लिए धन्यवाद।